नमस्कार दोस्तों, इंडिया आईक्यू में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे आदमी की जो खुलेआम धमकी देता था, एक ऐसे आदमी की जो Mumbai को देश की राजधानी बनाना चाहता था, एक ऐसे आदमी की जिसके दरबार में विरोधी भी हाजिरी लगाने आते थे। इनका नाम था बाला साहिब ठाकरे। बाल ठाकरे का बचपन का नाम Bal Keshav Thackeray था, जो वक्त के साथ बाला साहिब ठाकरे बन गया। बाल ठाकरे एक cartoonist थे, राजनीतिज्ञ तो बाद में बने। सिर्फ यही नहीं, ठाकरे मशहूर क्रांतिकारी cartoonist थे। 1950 के आसपास टाइम्स ऑफ इंडिया के संडे एडिशन में इन्हीं के कार्टून छपते थे। इन्होंने 1960 में ये नौकरी छोड़ दी। बाल ठाकरे को हिंदू हृदय सम्राट कहा जाता था। उनका बिना देखे भाषण देना लोगों के मन को भा गया। उन्हें सुनने के लिए लाखों की भीड़ इकट्ठा होती थी। चांदी के सिंहासन पर बैठने के शौकीन बाल ठाकरे के दरबार में विरोधी भी हाजिरी लगाते थे। ठाकरे खुलेआम धमकी देते थे। बाल ठाकरे जब किसी का विरोध करते तो दुश्मनों की तरह, और जब तारीफ करते तो ऐसे कि जैसे उनसे बड़ा कोई मित्र नहीं। 19 जून 1966 को बाल ठाकरे ने शिवाजी पार्क में नारियल फोड़कर अपने दोस्तों के साथ पार्टी बनाई थी, जो शिवसेना थी और वो आज भी चलती है। 1960 और 1970 के दशक में Maharashtra में लुंगी हटाओ पूंगी बचाओ अभियान चलाया गया। ये स्पेशली बिहारियों के लिए था, क्योंकि बाल ठाकरे ने अपने समाचार पत्र के मुख्य पेज पर भी लिख दिया था कि एक बिहारी सौ बीमारी। 1980 के दशक में बाल ठाकरे ने मुसलमानों के बारे में कहा कि ये कैंसर की तरह फैल रहे हैं और देश को इनसे बचाया जाना चाहिए। बाल ठाकरे की एक खास बात थी, वो कभी किसी से मिलने नहीं गए। जिसे मिलना है खुद घर आओ। भारत की हर बड़ी हस्ती उनसे मिलने के लिए Mumbai के घर मातोश्री में जाती थी। बड़े-बड़े बॉलीवुड एक्टर बियर पीने और उनसे मिलने उनके घर आया करते थे। अपने भाषणों में बाल ठाकरे अक्सर दो ही चीजों की खुलकर तारीफ किया करते थे। एक था हिटलर और दूसरा श्रीलंका का आतंकी संगठन लिट्टे। बात 1990 के आसपास की है। कश्मीर में इस्लामी आतंकवाद चरम पर था। कश्मीरी पंडितों को भगाया जा रहा था। अमरनाथ यात्रा चल रही थी। आतंकवादियों ने यात्रा बंद करने की धमकी दी और कहा कि जो अमरनाथ यात्री आएगा वो वापस नहीं जाएगा। तब बाल ठाकरे ने एक बयान दिया कि हज के लिए जाने वाली 99% फ्लाइट Mumbai एयरपोर्ट से जाती है। देखते हैं यहां से कोई यात्री मक्का मदीना कैसे जाता है। अगले ही दिन अमरनाथ यात्रा फिर शुरू हो गई। 1992 में बाबरी मस्जिद ढहा दी गई तो बाल ठाकरे इंडिया टीवी के एक कार्यक्रम आपकी अदालत में आए थे। जब उनसे कहा गया कि सुना है ये काम शिवसैनिकों ने किया है, तो बाल साहेब ठाकरे ने जवाब दिया कि अगर ये काम शिव सैनिकों ने किया है तो ये गर्व की बात है। बाल ठाकरे के कुछ खास शौक थे, सिगार, वाइट वाइन। ज्यादातर फोटो या इंटरव्यू में उनके हाथ में पाइप या सिगार होती है। पाइप तो उन्नीस सौ पचानवे में दिल का दौरा पड़ने के बाद छोड़ दी, लेकिन सिगार तो मौत के साथ ही छूटी। उन्नीस सौ निन्यानवे में बाल ठाकरे पर छह साल तक वोट डालने और चुनाव लड़ने पर बैन लगा था, लेकिन हकीकत तो यह है कि बाल ठाकरे ने अपने जीवन में कभी भी कोई चुनाव नहीं लड़ा। अपनी मौत से दो दिन पहले ठाकरे का एक बयान आया था कि आर्मी को मेरे हवाले कर दो, मैं देश को एक महीने में ठीक कर दूंगा। ठाकरे के जीवन में दुख भी बहुत थे। पहले पत्नी का निधन, फिर छोटे बेटे बिंदु माधव की कार हादसे में मौत, फिर दूसरे बेटे जयदेव के साथ मनमुटाव और लाडले भतीजे राज ठाकरे का अलग से पार्टी बनाना। आपको बता दें कि राज ठाकरे वो आदमी हैं जिनको बाला साहेब ठाकरे का उत्तराधिकारी माना जाता था, यानी कि शिवसेना का मुखिया। लेकिन राज ठाकरे ने अलग होकर महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना बना ली। सत्रह नवंबर दो हज़ार बारह बाल ठाकरे का निधन हो गया। इस दिन Mumbai बंद था। अंतिम यात्रा में लगभग पांच लाख लोग शामिल हुए। थोड़ी थोड़ी देर बाद एक आवाज उठती थी, बाला साहेब, और लाखों लोग चिल्लाते थे, अमर रहे। बाल ठाकरे ना तो मुख्यमंत्री थे ना सांसद, फिर भी उन्हें मरने के बाद इक्कीस तोपों की सलामी दी गई जो भारत के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को मिलती है। ये रुतबा था बाला साहेब ठाकरे का। आप बाला साहेब ठाकरे को कितना जानते हैं, उनको कितना पसंद करते हैं, इसके बारे में आप नीचे हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। हमारे चैनल को इंडिया आईक्यू को अब तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और पास के बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।